तो my dear student, finally आप लोगों के समस्त में BA 5th semester का हिंदी का पूरा का पूरा मॉडल पेपर question paper लेकर आ चुका हूं, जो कि इसी वर्ष 2023-24 के सेशन का प्रूफ के तौर पे आप देख लीजिए, ताकि आपको जरा सा भी डाउट ना रहे, ठीक है। और मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं, ये जो बीए ठीक है fifth semester है हिंदी फर्स्ट पेपर है। आप सभी को मालूम कि पर सब्जेक्ट के दो पेपर होते हैं फिफ्थ सेमेस्टर में, तो ये BA 5th semester hindi का first question paper, first model paper है, ठीक है, जिसका नाम है साहित्य शास्त्र और hindi alochna। तो जितने भी प्रश्न होंगे वो साहित्य शास्त्र और hindi alochna से होंगे। इस बात को आप कान खोल कर सुन लीजिए ताकि आपको समस्याएं ना आए, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, जानते हैं कि इस बार 2023 और 24 के सेशन में किस प्रकार का मॉडल पेपर आ रहा और उसमें कौन से प्रकार के क्वेश्चन आ रहे हैं और आपकी परीक्षा में इस वीडियो से यानी कि इस मॉडल पेपर से कौन-कौन से क्वेश्चन आ सकते हैं उनके बारे में हम आपको बताएंगे। और कुछ क्वेश्चन एंड आंसर मैं आप लोगों के लिए प्रिपेयर किया हूं, ठीक है, जो कि एग्जाम के नज़रिए से महत्वपूर्ण है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। क्वेश्चन आंसर दोनों प्रस्तुत किए हैं, ठीक है, आप लोग, आप लोगों के लिए। तो वीडियो को एंड तक ब-, बने रहिएगा ताकि आपको हेल्प मिल सके। मेरी उम्मीद यही रहती है, मेरी जो मतलब कि आप लोगों के लिए हम जो चीज़ ट्राई करते हैं यही ट्राई करते हैं कि आप लोगों को हम जहां तक अच्छा कंटेंट दे, दे सके और अच्छी जानकारी और अच्छे क्वेश्चन प्रोवाइड कर सके जो आपके एग्जाम में फंस जाएं। तो चलिए बिना बकवास किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। अदरवाइज आप लोग तो बोल ही देंगे कि इतनी देर तक, एक दो मिनट तक तो बकवास ही करते हैं। तो आप लोगों की जानकारी देते बकवास नहीं करते हम, ठीक है, ये आप लोग समझ लीजिए। ओके, आते हैं मेन पॉइंट पे। ओके चलिए देखते हैं क्वेश्चन कौन-कौन से पूछे गए। तो पूरी दिशा निर्देश आप लोग पढ़ लीजिएगा, यहाँ पर प्रूफ के तौर पे आपको सभी दिख गए यहाँ, ठीक है। सबसे पहले बढ़ेंगे अति लघुत्तरीय, लेकिन इसमें लिखा लघुत्तरीय, लेकिन इसका मतलब होता है, ठीक है, कभी-कभी कुछ, अ, यूनिवर्सिटियों में सिस्टम ये होता है कि अति लघुत्तरीय की जगह लघुत्तरीय लिख देते हैं, ठीक है। ओके, इस पर आपको ध्यान नहीं देना, मेन क्वेश्चन पे ध्यान देना। आज की इस वीडियो का भैया पहला प्रश्न है कि काव्य प्रयोजन किसे कहते हैं, प्रमुख काव्य प्रयोजनों के नाम लिखेंगे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछ रहा है, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है। और भी कई यूनिवर्सिटियों में परीक्षाएं हिंदी की हो चुकी हैं, तो उसमें भी देखा था ये प्रश्न आया था, और इस भी यूनिवर्सिटी में प्रश्न आया है, और आपकी भी परीक्षा अगर लगे तो उसमें भी प्रश्न आए गए। ये तो इसकी परिभाषा सुन लीजिए, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन आपके एग्जाम में साबित हो सकता है ये वाला, ठीक है। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि काव्य प्रयोजन का जो अर्थ होता है वो काव्य के उद्देश्य से होता है, मतलब कोई नाटक है, कोई रचना, उसका क्या मुद-, उद्देश्य है, किस चीज़ के लिए वो लिखी गई है, ठीक है। ओके, काव्य के आधार पर हमें जो प्राप्त होता है उससे ही साहित्य प्रयोजन कहा जाता है, मतलब कि उसे ही हम लोग काव्य प्रयोजन या फिर साहित्य प्रयोजन कहते हैं। हर वस्तु का अपना, ठीक है, विशिष्ट प्रयोजन होता है, ठीक है, और साहित्य का सृजन एवं पठन अध्ययन भी स्व उद्देश्य होता है, मतलब कि सभी चीज़ों का अपना अपना उद्देश्य होता है और किसी चीज, किसी चीज़ का जो होता है ना अपना खुद का एक लक्ष्य होता है, भैया इस चीज़ के लिए हम ये चीज़ कर रहे हैं, ठीक है, ओके। तो इस प्रकार छोटी सी परिभाषा आप लिखेंगे। बाकी पॉपुलर क्वेश्चन है, आप अपने अनुसार जो भी आपको सिंपल परिभाषा लिखें, इंटरनेट पर सर्च कर लेंगे, सभी प्रश्नों का उत्तर मिल जाएगा। लेकिन पहले जान लीजिए कि कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, ठीक है। तो ये काफ़ी पॉपुलर क्वेश्चन है, ओके। वहीं पर अगला पॉइंट है कि भैया प्रमुख प्रयोजन का, आ, जो प्रयोजन उनके नाम लिखेंगे, ठीक है। तो ध्यान से सुन लीजिएगा, मुख्यतः दो प्रयोजन प्रस्तुत हुए हैं, ठीक है, जिसके नाम मैं आपको बता दे रहा हूँ। आप लोग उत्तर लिखेंगे कि दो प्रमुख प्रयोजन के नाम, जिसमें से पहला लिखेंगे आप लोग, ठीक है, दृष्ट। किस प्रकार लिखेंगे, ऐसे लिखेंगे दृष्ट, और आप लोग दूसरा लिखेंगे, लिख देंगे आदृष्ट, ठीक है। इस प्रकार के आप लोग दो जो काव्य प्रयोजन, प्रयोजन है उनके नाम लिख देंगे, आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे, ओके। अगला प्रश्न भैया प्रस्तुत है जो कि पॉपुलर है, गारंटी वाला क्वेश्चन, हंड्रेड परसेंट वाला, ये आपकी अति लघु देर किसी न किसी में देखने को मिलेगा ही मिलेगा, श्योर वाला क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसकी परिभाषा जान लीजिए भैया, ठीक है, ध्यान से सुनेंगे। इसकी परिभाषा अलग-अलग लोगों के अनुसार अलग-अलग है, ठीक है। तो रस की परिभाषा आप लोग जिसको बोलते हैं सिंपल शब्दों में, जिसका अर्थ होता है जो बहता हो। रस का मतलब सिंपल सा अर्थ इसका होता है जो बहता हो, अर्थात जो भाव रूप में हृदय से बहता हो, मतलब कि आपके मन में, आपके, ठीक है, दिल में, आपके, आपके मतलब कि एक बोलते नहीं कि आपका किस प्रकार का भाव है, आपका आचरण कैसा है, वही वाला प्रश्न उठ रहा है, वही वाला शब्द उठ रहा है कि वो भाव जो आपके हृदय में बहता है उसी को हम रस कहते हैं, ठीक है। रस को काव्य की आत्मा या प्राण तत्व माना जाता है। रस को कोई भी रचना है, कोई भी मान लीजिए पुस्तक है, ठीक है, वो जो होती है किसी न किसी चीज, मतलब कोई भी, कोई भी काव्य हो, कोई भी रचना हो, उसका एक तत्व होता है, क्या, रस, ठीक है। तो रस को काव्य की आत्मा या प्राण तत्व भी माना जाता है, ठीक है। रस उत्पत्ति की सबसे, रस उत्पत्ति को सबसे पहले परिभाषित करने का श्रेय जो है, मतलब कि रस जो शब्द है, रस शब्द की स्टार्टिंग जो है, ठीक है, उसको परिभाषा करने का, उसको व्याख्यात करने का जो श्रेय है, मुख्य जो, ठीक है, एम मतलब एक तरीके से श्रेय कह सकते हैं आप लोग, ठीक है, और योगदान कह सकते हैं, ठीक है, वो भरत मुनि को जाता है, जो कि बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही टॉप लेवल के विद्वान और प्रमुख कवि हैं, ठीक है, इन्हीं को जाता है, ठीक है। कौन? भरत मुनि जी को, ठीक है। इन्होंने अपने नाट्य शास्त्रों में आठ प्रकार के रसों का वर्णन करना किया है, ठीक है। तो पहले तो आप लोग इस प्रकार रस की परिभाषा लिखेंगे, उसके बाद यहीं पर और भी पॉइंट है कि भरत मुनि द्वारा उल्लेखित रसों के नाम लिखेंगे तथा उसका अस्थायी भाव। तो भरत मुनि ने टोटल आठ रसों का वर्णन किया है, जिसमें से आपको हम एक एक करके सभी रसों के नाम बता रहे हैं, ध्यान से सुनेंगे, ठीक है। काफ़ी हेल्पफुल और टॉप लेवल का, कई बार परीक्षा में रिपीटेड और इस बार भी आने की गारंटी वाला क्वेश्चन है, ठीक है। तो ध्यान से सुनेंगे। पहला आप लोग लिखेंगे भरत मुनि ने आठ रसों को उल्लेखित किया है, जिनमें से पहले पे है श्रृंगार, ठीक है, दूसरे पे आप लोग लिख देंगे, ठीक है, हास्य, तीसरे पे आप लोग लिख देंगे करुण, ठीक है, नंबर चार पे आप लोग लिख देंगे रौद्र, नंबर पाँच पे आप लोग लिख देंगे क्या भयान, ठीक है, वीर लिख देंगे, ठीक है, पाँच नंबर पे वीर लिख देंगे, नंबर छः पे आप लोग लिख देंगे भयानक, ठीक है, नंबर सात पे आप लोग लिख देंगे, ठीक है, विभत्स, ठीक है, विभत्स, और नंबर आठ पे आप लोग लिख देंगे, ठीक है, अवधूत। तो ये प्रमुख आठ रस के नाम हैं जो कि भरत मुनि द्वारा उल्लेखित किए गए हैं या फिर उल्लेख किए गए हैं, जिनके बारे में सिंपल सा परिचय। आप बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, इसका उत्तर आपको सिंपल सा आपकी सीरीज है, क्वेश्चन बैंक है, खरीदे तो उसमें मिल जाएगा, नहीं तो इंटरनेट पे तो अवेलेबल है ही। मैं आपको एकदम सिंपल भाषा में समझा देता हूँ, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भैया लक्षणा शब्द शक्ति को सोदाहरण स्पष्ट कीजिए, मतलब जो लक्षणा शब्द है इसके पावर के बारे में आपको बताना है, ठीक है। तो चलिए इसके बारे में भी जान लेते हैं। सिंपल से इसकी परिभाषा आपको मैंने तैयार की है, जो कि ध्यान से सुन लेंगे तो आपको काफ़ी हेल्पफुल आप लोगों के लिए साबित होगी इस लक्षणा शब्द के बारे में, ठीक है। तो इसका सिंपल सा उत्तर लिखेंगे कि जब वक्ता द्वारा, मतलब कोई कोई इंसान है, फिर कोई भी बोल रहा है, ठीक है, ठीक है, तो जब वक्ता द्वारा बोले गए शब्द, कोई शब्द बोलता है, ठीक है, तो उसका वाच्यार्थ को स्वीकार ना कर कर, मतलब उसका जो शब्द का जो आचरण है या फिर शब्द का जो मतलब है, ठीक है, उसको स्वीकार ना कर किसी अन्य अर्थ को ग्रहण किया जाता है, ठीक है, तब उसे लक्ष्यार्थ कहते हैं। तथा लक्ष्यार्थ का बोध कराने वाले या फिर करने वाले शक्ति को हम लक्षणा शक्ति कहा जाता है या फिर लक्षणा शक्ति कहते हैं। तो इस प्रकार सिंपल सी परिभाषा लिखेंगे। पॉपुलर क्वेश्चन कई बार आ चुका है, ठीक है, इस बार भी एक्सपेक्टेशन है आने की, गारंटी नहीं है इस प्रश्न की, लेकिन आ भी सकता नहीं भी आ सकता। अगला है नाटक में नायक के प्रमुख गुणों का उल्लेख कीजिए। बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन के लिए, तो जरूर तैयार करके जाएंगे इसके बारे में, तो ध्यान से इसका उत्तर सुनेंगे, ठीक है। नाटक में जो नायक यानी कि जो पात्र होते हैं एक तरीके से बोल सकते हैं, ठीक है, उसके प्रमुख गुण यानी क्या क्या क्वालिटी होनी चाहिए उसके बारे में बताना, ठीक है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, ठीक है, आ, करीब करीब आठ, ठीक है, नायक के कुछ सात्विक गुण होते हैं जो कि हम आपको बता रहे हैं, आठ होते हैं, ठीक है, आठ सात्विक गुण होते हैं। तो नंबर एक पे आप लोग इस प्रकार लिखेंगे नाटक में नायक के गुण शोभा, ठीक है। दूसरा आप लोग लिखेंगे, ध्यान सुन लेंगे, दूसरा लिखेंगे पहला शोभा, दूसरा विलास, ठीक है। और नंबर तीन पे आप लोग लिख देंगे माधुर्य, मतलब कि मधुरता, ठीक है। और नंबर चार पे आप लोग लिख सकते हैं, ठीक है, ध्यान से सुनेंगे, गंभीरता। और नंबर वहीं पे आप पाँच पे आप लोग लिख सकते हैं, ठीक है, आफ्थर्य, ठीक है। और नंबर छः पे वहीं पे आप लोग लिख सकते हैं ललित, ठीक है। और इसी तरह नंबर ठीक है, सात पे आप लोग लिख सकते हैं, ठीक है, औदार्य, ओके। तो अगला है निस्वार्थ होना, ठीक है। तो ये कुछ प्रमुख गुण हैं जो कि अलग-अलग हमारे विद्वान जो हैं, अलग-अलग जो कवि हैं उनके अनुसार अलग-अलग भी है, इस बात को ध्यान रखेंगे, लेकिन आप इस प्रकार लिख सकते हैं इसका उत्तर, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कल्पना और फैंटेसी को परिभाषित कीजिए। ये इतना महत्वपूर्ण नहीं, बाकी आपके ऊपर आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भैया मार्क्सवादी आलोचना किसे कहते हैं, ठीक है। ये भी टॉप लेवल का क्वेश्चन परीक्षा में कई बार रिपीटेड है, सिर्फ एक बार नहीं, परीक्षा में कई बार आ चुका है प्रश्न, आपको ध्यान रखना है, इसको जरूर तैयार करके जाना है, ठीक है। मार्क्सवादी आलोचना किसे कहते हैं, इसके बारे में जरूर तैयार करेंगे, ठीक है। तो मार्क्सवादी आलोचना का जो उद्देश्य है कि साहित्य यानी कोई भी मान लीजिए रचना है, ठीक है, ठीक है, साहित्य को भी इस वर्ग में संघर्ष में हिस्सा लेना चाहिए, ठीक है। मतलब कि कोई भी मान लीजिए संघर्ष हो या फिर किसी चीज़ में पार्टीशन हो तो उसमें संघर्ष में हिस्सा लेना चाहिए तथा वर्गहीन समाज की स्थापना का प्रयास करना चाहिए मार्क्सवादी आलोचना के अंतर्गत, ठीक है, ठीक है। तो इस प्रकार आपको जिसकी परिभाषा लिखेंगे, लेकिन पॉपुलर क्वेश्चन है, इसकी परिभाषा आप अपने अनुसार जो आपको बेटर लगे वो आप तैयार कर लीजिएगा। सिंपल सा उत्तर डालेंगे कि मार्क्सवादी आलोचना किसे कहते हैं, इंटरनेट पे आपको उत्तर मिल जाएगा, लेकिन बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है, तो टॉप लेवल का है, जरूर तैयार करके जाएंगे। अगला प्रश्न है यथार्थवाद का क्या आशय स्पष्ट कीजिए। ये भी परीक्षा में मैंने कई बार देखा कि परीक्षा में कई बार परीक्षा में ये क्वेश्चन आया ही आया है, तो इस बार भी पूरी संभावना की आएगा। रामचंद्र शुक्ल की आलोचना पद्धति की तीन विशेषताएं, तो रामचंद्र शुक्ल जी से जुड़ा एक क्वेश्चन या फिर दो क्वेश्चन आपको परीक्षा में गारंटी के साथ आएंगे ही आएंगे, ये बात की श्योरिटी है, जरूर तैयार करके जाएंगे, ठीक है। अगला बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है कि नाटक के प्रमुख तत्व कौन-कौन से, तो चलिए जान लेते हैं। नाटक के कुछ प्रमुख तत्व हैं, ध्यान से सुनेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है जिसको मैं आपको बता रहा हूँ। बहुत सारे तत्व हैं लेकिन कुछ मैं आपको बता दे रहा हूँ। नाटक के प्रमुख तत्व में नंबर एक पे आप लोग लिख सकते हैं कथा वस्तु। क्या लिख सकते हैं? कथा वस्तु लिख सकते हैं, ठीक है। इसी तरह नंबर दो पे आप लोग लिख सकते हैं पात्र, ठीक है। नंबर तीन पे आप लोग लिख सकते हैं, ठीक है, उद्देश्य क्या है, ठीक है। और नंबर चार पे आप लोग लिख सकते हैं, ठीक है, भाषा शैली। नंबर पाँच पे आप लोग लिख सकते हैं, ठीक है, अभिनय। नंबर छः पे आप लोग लिख सकते हैं, ठीक है, देश काल, वातावरण, संवाद। इस तरह आप लोग पाँच से छः आपको कम से कम तैयार कर लेना ताकि आपको हेल्प मिल जाए आपके एग्जाम में। कम से कम यही आता है कि पाँच, कभी-कभी आता है चार बताइए फिर छः बताइए, ऐसा ही आता है, ठीक है। तो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, आप अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। ये प्रश्न आपके लघु उत्तर में भी देखने, दीर्घ उत्तर में भी देखने को मिल सकता है, ठीक है। अब कुछ क्वेश्चन आपको दीर्घ उत्तरीय में देखने को मिलेंगे जिनके बारे में जान लेते हैं कौन-कौन से महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। तो पहला है कि काव्यात्मा किसे कहते हैं, भारतीय काव्य शास्त्रियों ने किन किन काव्य अंगों की काव्यात्मा कहा है, ठीक है। ये मेरे अकॉर्डिंग महत्वपूर्ण नहीं है, आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इसको इग्नोर भी कर सकते हैं आप लोग, कोई अगर आपके पास समय तो बेशक उत्तर तैयार कर सकते हैं, अदरवाइज इग्नोर कर सकते हैं। अगला बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन कि रस सूत्र की व्याख्या करते हुए आचार्य भरत मुनि के रस सिद्धांत की समीक्षा कीजिए। आपको फिर से बता दूं, कान खोल के सुन लीजिए आप सभी, आचार्य भरत मुनि से जुड़े आपकी परीक्षा में कम से कम 10 से 15 नंबर के प्रश्न सिर्फ और सिर्फ आचार्य भरत मुनि जी से संबंधित आएंगे। उसमें आचार्य भरत मुनि के रस सिद्धांत के बारे में आएगा, रस किसे कहते हैं, ऐसे प्रश्न आपको 100% देखने को मिलेंगे कम से कम 10 से 15 नंबर का। तो आचार्य भरत मुनि के बारे में अच्छे से तैयार कर लीजिए अगर आपको 10 से 15 नंबर चाहिए तो, ठीक है। बहुत पॉपुलर क्वेश्चन, कई बार रिपीटेड है। अगला कह रहा है कि काव्य गुण किसे कहते हैं, ये भी कई बार परीक्षा में रिपीटेड है, तो इसको भी तैयार कर लेंगे। उम्मीद पूरी है, 90% उम्मीद है कि आएगा ही आएगा प्रश्न, ठीक है। अगला प्रश्न है भैया कि रंगमंच की प्रमुख विशेषताएं, कोई भी रंगमंच होता है जहाँ पर प्रोग्राम होते हैं, स्टेज होता है, उसकी कुछ विशेषताएं, कुछ क्वालिटी या कुछ फीचर्स होते हैं, वो आपको एक्सप्लेन करना है। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन ये भी, ठीक है, ठीक समझ में आ गया। अगला प्रश्न गारंटी वाला मैं आपको बताने जा रहा हूँ, अरस्तु के अनुकरण सिद्धांत का एक विस्तृत विवेचन कीजिए। ये क्वेश्चन गारंटी वाला है कि आएगा ही आएगा, मैं कान खोल के मैं आपको बता रहा हूँ, आप सुन लीजिए, ताकि बाद में ये कहने का मौका ना मिले कि सर आपने तो बताया ही नहीं था। तो ये प्रश्न गारंटी वाला है कि अरस्तु जो कि प्रमुख समाजशास्त्री और प्रमुख राजनीतिज्ञ हैं, इनसे जुड़ा एक प्रश्न फंसेगा गारंटी के साथ, ठीक है, कम से कम एक, बाकी दो भी देखने को मिल सकते हैं, लेकिन एक तो पक्का फंसेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन मेरे एक और, ठीक है, मेरे हिसाब से महत्वपूर्ण नहीं तो आप इसे इग्नोर कर सकते हैं। नई समीक्षा का विवेचन, ये आपके अति लघु उत्तर में ज़्यादा देखने को मिलता है, तो इस पर थोड़ा ध्यान दे लेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न बहुत ही पॉपुलर है क्योंकि ये आपके प्रश्न पत्र का ही नाम है कि आलोचनात्मक निबंध काव्य में लोकमंगल के आधार पर आचार्य रामचंद्र शुक्ल की आलोचना पद्धति पर परिचय दीजिए, ठीक है। तो ये बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है, इनको जरूर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। दो प्रमुख कवि हैं आपके फर्स्ट पेपर में, रामचंद्र शुक्ल जी, ठीक है, और भरत मुनि जी। इन दो, दो, दो प्रमुख कवि हैं, इनसे जुड़ा प्रश्न आएगा ही आएगा, ये गारंटी वाला है, ठीक है। बाकी कोई आए या ना आए, ये आएंगे ही आएंगे, ठीक है, तो ये तैयार कर लेंगे। बाकी हम आप लोगों के लिए कुछ और भी क्वेश्चन और उसके उत्तर तैयार किए जो कि आपको नीचे देखने को मिलेंगे, जैसे रंगमंच के प्रकार बताइए, ठीक है। और भी प्रश्न यहाँ पर देखने को मिलेंगे कि अरस्तु का विरेचन सिद्धांत देख लीजिए, ये प्रश्न ऊपर पूछा गया था, ये प्रश्न देखिए मैंने आप लोगों के लिए क्वेश्चन आंसर दोनों तैयार कर लिए, तो पढ़ लीजिएगा, ठीक है, अच्छे पे उत्तर भी आप लोगों की समझ नीचे दिया गया, कोई वैसी वाली बात नहीं है, ठीक है। और अगला प्रश्न आपको देखने को मिलेगा मुक्ति बोध से जुड़ा क्वेश्चन आ सकता है, इसको भी तैयार कर सकते हैं, काफ़ी पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है। और अगला प्रश्न आपको देखने को मिलेगा वीर रस और रस से संबंधित क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, रस से संबंधित क्वेश्चन आएंगे, रस कितने प्रकार के होते हैं, उनके प्रमुख तत्व, जितना भी बन सके आप लोग रस से जुड़े क्वेश्चन तैयार कर लेंगे, ठीक है।
उसके बाद आचार्य अभिनव गुप्त के नाट्यशास्त्र यानी कि इनकी जो नाट्यशास्त्र से जुड़े कई सारे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। नाट्यशास्त्र में कुल 36 अध्याय हैं, इस बात को आप नोट कर लीजिएगा, जिसमें कुल 4426 श्लोक एवं कुछ अंश गद्य के भी हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे। 36 अध्याय, ठीक है, और 4426 श्लोक और उसमें कुछ गद्य के अंश भी हैं। तो ये तैयार कर लेंगे, मेन पॉइंट है जो आपको बहुत ही हेल्प करेगा आपके एग्जाम में, ठीक है। इसी तरह और भी क्वेश्चन आपको नीचे देखने को मिलेंगे, ये सारे के सारे आपके एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही पॉपुलर हैं। देखिए अगर आप तैयार करके जाएंगे तो आपको हेल्प मिलेगी, ठीक है, नहीं तैयार करके जाएंगे तो आपको मालूम है कि आपको हेल्प नहीं मिलेगी भैया, सिंपल सी बात है। ये वीडियो देख लीजिए, हमने एक और महासंग्राम वीडियो अपलोड कर दी है, उसको भी देख सकते हैं। दोनों वीडियो को अगर आप कंबाइन करके अच्छे से तैयार करके जाएंगे तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आप 75 में से आसानी से 40 से 50 नंबर जरूर ला पाएंगे, इतना तो कम से कम। बाकी आपकी इच्छा। ये पीडीएफ आपको टेली व्हाट्सएप पे दोनों पे मिल जाएगी, लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। जय हिंद।